आज हम बेसन की बहुत ही अनोखी और लाजवाब रेसिपी बनाने वाले हैं। I hope आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए फिर देर न करते हुए बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कप बेसन ले लिया है। बेसन को हमने छान लिया है ताकि उसमें कोई लम्स वगैरह ना पड़े। छान के हम जब बेसन लेते हैं तो उसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं पड़ते हैं। तो इसमें हम अब थोड़ी थोड़ी पानी डालकर इसका एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। एक बार में हमें ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना है, बस थोड़ी थोड़ी पानी डालकर इसका हम घोल तैयार करेंगे। ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो ये बहुत पतली हो जाएगी, तो हमें पतली घोल इसका नहीं बनाना है। हमें थोड़ी सी गाढ़ी, थोड़ी सी क्या, काफ़ी हद तक गाढ़ी घोल तैयार करनी है। तो अब हम इसे हाथों से ही फेंटेंगे। थोड़ी थोड़ी हम पानी डालते जाएंगे और इसको हम हाथों से फेंटते जाएंगे। और इससे पहले, फेंटने से पहले हम इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर दे रहे हैं और थोड़ी सी हम इसमें नमक ऐड कर दे रहे हैं। हल्दी पाउडर हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाए, थोड़ा सा अच्छा दिखे, तो इसलिए हमने इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं। अगर आप लोग स्किप करना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हो। और उसके बाद हम थोड़ी थोड़ी पानी डालकर एक अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। हमें गाढ़ी घोल तैयार करनी है, जैसे पकौड़ी के लिए हम बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही। और हमें इसको एक ही डायरेक्शन में फेंटना है, डायरेक्शन चेंज नहीं करना है। एक ही डायरेक्शन में फेंटते हुए इसमें काफ़ी ये फ्लफ़ी हो जाता है, इसमें काफ़ी हवा भर जाती है। तो बस हमें ऐसे ही एक ही डायरेक्शन में फेंट लेंगे। लगभग हमें इसे फेंटते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये बिल्कुल अच्छी तरह से फेंट चुका है, बहुत ही फ्लफ़ी हो चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, साइड में रख देंगे और मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाले में हम ले रहे हैं एक गुली लहसुन का हमने छुड़ा लिया है और एक इंच अदरक के टुकड़े को हम लेंगे, छोटे छोटे टुकड़े काट लिए हैं। और उसके बाद एक चम्मच हम जीरा लेंगे और उसके बाद हम लेंगे एक ये एक छोटी इलायची, दो चार काली मिर्च और एक टुकड़ी ये दालचीनी का टुकड़ा है। उसके बाद हम थोड़ी सी पानी ऐड करेंगे और इसको एक गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये जो मसाले हैं फ्रेंड्स हमारी पिस चुकी है, अब हम इसको साइड में रखेंगे। उसके बाद हम गैस चूल्हे पे एक पतीला रखेंगे। पतीला जो है वो चौड़ी मुंह वाली होनी चाहिए और उसमें पानी रख देंगे गर्म होने के लिए। फ्रेंड्स अभी हमें गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना है। और उसके ऊपर ऐसे जाली वाले बर्तन आते हैं या जाली का छन्नी होता है दूध ढकने वाला, वो भी आप ले सकते हो। और उसके ऊपर हमने तेल इसमें ग्रीस कर दिया है।
तो जो बेसन को हमने घोल के रखा था उसके हम इसके ऊपर छोटी छोटी बड़ियाँ तोड़ेंगे। और फ्रेंड्स ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम हमें ऑन नहीं करना है, नहीं तो हमारी हाथ जल जाएंगी भाप की वजह से। तो ऑफ करके ही हमें इस चीज़ को करना है। तो सबसे पहले हम बड़ियों को छोटे-छोटे एक ही साइज़ के टुकड़े में तोड़ ले रहे हैं। जैसे पकौड़ा बनता है ना, बिल्कुल हमें वैसे ही छोटे-छोटे टुकड़े इसके तोड़ने हैं। और साइज़ जो है वो थोड़े से छोटे ही रखेंगे, तभी ये जो रेसिपी हम बनाएंगे उसमें बहुत अच्छा ये लगेगा। तो फ्रेंड्स ये हमने छोटे-छोटे बढ़िया तोड़ लिया है, सभी को हमने एक ही साइज़ का बनाया है और ये आराम से प्लेट पे आ गई है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और जब ये पानी खौलने लग जाएगा उसके बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे। और फ्रेंड्स ये हमें पाँच मिनट ही लगे हैं बने हुए, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये बन के तैयार हो जाता है। तो पाँच मिनट बाद हम इसे देख लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल चम्मच चक्कू लगाने से ही, चम्मच से ही, चाहे ऐसे भी ये बहुत आराम से निकल जाता है, क्योंकि हमने इसके नीचे तेल जो है वो ऑयल जो है ऑयल लगा लिया था, तो इस वजह से ये बहुत अच्छे तरीके से निकल जाता है। तो सभी को हम इसको निकाल लेते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। इसे रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा करना है। और उसके बाद हम दूसरी कढ़ाई लेंगे और उसमें हम तेल ऐड करेंगे। तेल जो है हम एक चम्मच के करीब ऐड कर रहे हैं। और उसके बाद जब तेल गर्म हो जाएगी तो हम इसमें एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। और जीरा जब क्रैकल हो जाएगी तो उसके बाद हमने एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने काट के रखा था छोटे-छोटे टुकड़े में, तो इसको हम इसमें तेल में डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे ताकि इसका जितना भी कच्चापन है वो सारा ख़त्म हो जाए। तो इसे हमें लगातार चलाते रहना है, चलाते हुए हमें इसको पका लेना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए और अच्छे तरीके से जो प्याज है वो हमारे भून जाए। और फ्रेंड्स देखिए ये कलर चेंज हो चुका है और प्याज जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें बेसिक मसाले जो लगते हैं हमारे किचन में रहते हैं उसे हम इसमें डालेंगे। आधी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और उसके बाद हम आधी चम्मच मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। मिर्ची पाउडर आप लोग अपने हिसाब से थोड़े से कम ज़्यादा भी कर सकते हो, जिन्हें ज़्यादा तीखी खानी हो वो थोड़े से ज़्यादा मिर्ची ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और जो मसाले हमने पेस्ट बना के रखे थे उसको हम साथ ही में ऐड कर दे रहे हैं ताकि जो मसाले हमारे अच्छे तरीके से साथ में भून जाए। और मिक्सी को हम धुल के मिक्सी का जो जार है उसको धुल के हम थोड़ी सी पानी भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम चलाते हुए लगातार अच्छे तरीके से भून लेंगे ताकि जो तेल है ऊपर सेपरेट हो जाए और मसाला जो है वो भी हमारा अच्छे तरीके से भून जाए। तो इसे हम ढक कर और दो मिनट तक इसे भून लेते हैं। गैस का flame friends low to medium रखना है, तभी मसाले जो है हमारे अच्छे तरीके से भुनेंगे। और दो मिनट बाद ये अभी आधे मसाले हमारे भुने हुए हैं, उसके बाद हम इसमें दो टमाटर को काट के डाल देंगे। टमाटर जो है हमने लंबे लंबे काटे हैं, आप अपने हिसाब से टमाटर को छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं। फिर इसको हम चलाकर और ढक्कन बंद करके इसको दो मिनट तक और पका लेंगे। और फ्रेंड्स, दो मिनट के बाद इसका जब हमने ढक्कन हटा के देखा तो टमाटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं और मसाले जो हैं हमारे अच्छे तरीके से पक रहे हैं। और इसमें हम नमक डाल देंगे और फिर बगैर ढक्कन बंद किए इसको हम हाई फ्लेम करके मसालों को और भून लेंगे। और फ्रेंड्स, दो मिनट बाद देखिए ये मसाले जो हैं कितने अच्छे तरीके से भून चुके हैं। हमारा टमाटर जो है वो भी अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है और तेल भी ऊपर सेपरेट हो चुका है। तो इसे एक मिनट तक और इसे लगातार चलाते रहेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। देखिए मसाले बिल्कुल भून चुके हैं। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर रहे हैं और आप लोग को तरी अगर ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें तरी थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है, तो इसी वजह से हम इसमें एक ही गिलास पानी ऐड कर रहे हैं। और इसमें थोड़ी सी उबाल आ गई है। अब हम जो बड़िया को तोड़ के रखे थे इसको हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं और ढक कर हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस हमें एक मिनट तक ही इसको हम ढक कर पकाएंगे। तो इसे चला ले रहे हैं और ढक्कन बंद कर दे रहे हैं। तो बस इसे एक मिनट तक हम पका ले रहे हैं। और एक मिनट बाद फ्रेंड्स देखिए हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और एक मिनट बाद जो है हमारी मज़ेदार सी सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा और जो बगल में घंटी का बटन होता है उसे ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास।